For example, artist की बाद करें, किसी performer की बाद करें. Comedy night says, Kapil देखते हो आपनों? Kapil शर्मा में और जो हजारो stand-up comedians हैं, उसमें क्या फर्क है? थोड़ा सा फर्क है? है. माला, Kapil शर्मा ऐसा क्यो है, कि लाइफ की छोटी-छोटी सिचुएशन में ऐसे-इसी चीज़े ढूण लेता है, जो और लोग नहीं ढूण पाते हैं. और भी stand-up comedians उस लेवल पर पहुचना चाहते हैं, पहुच नहीं पाते हैं. क्या कानी है? क्या फर्क है? क्या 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 है? तो कोई डाउट ही नहीं है, कि knowledge और experience तो चाहिए. मैं बात कर रहा हूँ, दो लोग जिनके पास में same तरह की knowledge है, same तरह का experience है, फिर भी एक है, जो उस knowledge को बहुत तेजी से गेन कर पा रहा है. और दूसरा है, जो नहीं कर पा रहा है. अगर एक वर्ड में बोलना हो, तो एक वर्ड क्या होगा, जैसे concentration और इन सब से मिलता जुता है, desire, conviction. 100% देना कि बस 0.99 का 0.001 भी नहीं छोड़ा है, यही है, इसके बाद कुछ बचेगा ही नहीं, इस जस 100% मगर ऐसा, देखो, यह चीजा ना, जो आप अभी बाते कर रहे हो, ध्यान से समयने किकोशिश करो, कि यह जो चीजे हैं, यह तो हम सब को पता हैं, लेकिन मैं अगर सीक्रेट बोल रहा हो, इसका मतलब कोई ऐसी चीज है, जिसको मिस कर रहे हैं, देखकर के भी मिस कर रहे है कि देखो, अपनी तरफ से 100% तो सारी दे रहे हैं ना, अगर ओलम्पिक्स में, वो 10 लों कॉंपीट कर रहे हैं एक रेस के लिए, जो अपनी अपनी कंट्री के बेस्ट हैं, तो अपनी तरफ से कौन होगा जो 100% नहीं देगा, देंगे, क्यों नहीं देंगे, अगर उसको ए अभीना बिंद्रा आप सबने नाम सुना होगा, जो गोल्ड मेडल जीते थे वहाँ पे ऐलम्पिक्स में, उनसे अगर आप जा करके कुछ होगे कि क्या फर्क होता है जो आदमी गोल्ड जीता है और जो सिल्वर जीता है उसके अंदर, तो हम 100% शॉर वो यहीं बोलने वाले है कि उस टाइम पे जब वो competition चल रहा होता है, कि इसकी awareness कितने उपर level पे है, उसका सारा खेल होता है, कि एक आदमी जब वहाँ पे निशाना लगाने वाला है, fraction of seconds के लिए, एक second के लिए भी नहीं, एक second के एक हजारवे हिस्से के लिए भी अगर उसका ध्यान उस dot से हलका स ले गया, मतलब कि उनका पूरा ध्यान उस टाइम पे awareness का level इतना हाई हो चुका होता है, इतना ज़्यादा हाई होता है, कि सारा का सारा ध्यान पूरी दुनिया से सिमट करके सिर्फ उस एक dot के अंदर आ जाता है, इस हद तक awareness बढ़ जाती है, और बिना ऐसी awareness के ये भी सब क किसी का थोड़ा ज्यादा है, किसी का बहुत ज्यादा है, किसी का बहुत ही ज्यादा है, जिसका जितना ज्यादा है, उसके लिए possibilities उतनी ही ज्यादा है, वो सिर्फ एक काम में नहीं, वो किसी भी काम में हाट डालेगा, वो successful हो जाए, किसी भी काम को बहुत जल्दी सीख सक किसी भी काम में बहुत आगे निकल सकता है अब एक सिंपल सा क्वेश्चन उठता है कि जब ये चीज इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये जो ध्यान की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ अवेर्नेस की बात कर रहा हूँ तो इसके बारे में कहीं किसी स्कूल में या कॉलेज में या हमारे घरों में इसके बारे में बात क्यों नहीं हो रही जबकि वो बेस है एक क्लास के अंदर पचास स्टुडेंट से सबको बोला जा रहा है उनके घर पे भी और महाँ पे क्लास में भी पढ़ो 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 ध्यान लगाओ ध्यान लगाओ ध्यान लगाओ ध्यान लगाओ को यह क्यों नहीं बता रहा कि ध्यान कैसे लगाए हैं पर देखना पड़ेगा समझना पड़ेगा कि ध्यान एक यूथ का या हमारा भी सब का कितनी जगे भटका हुआ है तो इसको एक स्टीज आ जा जाती है घब आगके हात में कंट्रॉल होता है आप जब चाहे इस चीज का आप जया सा सवहिए आप बेस बठो एट अब जब चाहे जितनी देर के लिए जिस चीज पर चाहे उस चीज पर उतनी देर के लिए अपने ध्यान को रोक सकते हैं जब भी, जहां भी, जैसे भी और जब चाहिए, अपनी मर्जी से अपने ध्यान को हटा सकते हैं हटा करके कहीं और लगा सकते हैं अब आपके हाथ में आप एक मिनिट रोको, एक घंटा रोको, एक दिन रोको सोचो कि अगर ऐसा आप भी कर पाओ या और लोग भी कर पाएंगे, तो दुनिया में ऐसा कौन सा काम है जो कहेगा मुश्किल है या नामुकिल, जो कहेगा कि नहीं हो सकता अगर कोई इनसान अपने ध्यान को अपनी मर्जी से रोक सके एक जगह पर, किसी तरीके से जितनी देर के लिए चाहे उतनी देर के लिए, तो ऐसी कौन सी चीज़ है दुनिया में जो नहीं की जा सकता आप्छी हुआ है या आपजा नापन टोड़ कि रेंग को अकि नहीं करेंगी तो जैनी कि उन्न है, गिर्यों की लिए इसको सिखायगे ंवेर्नастरों हाग Figdetimas को सबस्क्राइब पुराने गुरुकुल की बात करें तो इस समय उता था गुरुशे की जो परंपरा होती थी सिस्ये को अपना घर चोड़ना पड़ता था और आगए वो गुरुकुल में रहता था कि उसका ध्यान भटके नहीं पचाच जगें ना जैए उस गुरुकुल के अंदर उस गुरु रही आज अपने स्कूल में जो चीज़े सीखी उसमें से कितनी चीज़े याद हैं लेकिन सोचो अगर उस टाइम पर एक पीरिड ऐसा होता जहां से आपकी ध्यान की पावर्स को बढ़ा दिया जाता आपकी अवेर्नेस को बढ़ा दिया जाता तो आज आप जो चाहते हो सीख सकते थे लेकिन ये किसी ने सिखाया नहीं टेंपरररी नॉलिज देते चले गए ऐसा नहीं है वो इंपोर्टेंट नहीं है उसकी अपनी एक इंपोर्टेंस है लाइफ में लेकिन मैं सिर्फ इतना सा कह रहा हूं कि अगर हंडेट परसंट ध्यान आप वहां पे दे रहे हो तो 10% ध्यान यहां क्यों नहीं दे सकते अब मज़ेगी बात बताता हूं कि अब यह सुन करके आपको लग रहा हो गए बता नहीं कितना मुश्किल है क्या है जबकि यह बहुत असान है बहुत असान है सिर्फ लोग को पता नहीं कि इसको करना कैसे है और इसकी प्राक्टिस आप 24 घंटे कर सकते हैं जहां चाहे वहां कर सकते हैं और इसको अगर आपको बढ़ाना है तो आपको तीन लेवल्स पर काम करना हो आपके उपर है आपके अपनी चॉइस है कि आप किस लेवल पर काम करना चाहते हो और कितना करना चाहते हो सबसे पहला जो लेवल है वो है बोडी की जो activity आप कर रहे हो उसका और awareness का direct connection है अब पूरा दिन बैठे रहो और TV देखते रहो पूरा दिन शाम के टाइम देखना आपकी awareness level कैसी होई आपकी सोचने समझने की शक्ती कैसी हो और आप पूरा दिन बहुत ज़्यादा एक्टिविटी भी ना करो कम भी ना करो लेकिन एक्टिव रहो उस समय आप देखना आपकी अवेर्णेस लेबर कैसी है सिंपल कोई रॉकेट साइंस नहीं है तो सबसे पहला क्या है कि बॉड़ी को आक्शन में ले करके आना पड़ाईगा उतना ही हमारी अवेर्णेस बढ़ेगी अब वो कैसे लाना है ये क्वेश्चन आता है सबसे पहले तो मैं आपको ये तो नहीं बता सकता कि आप क्या करोगे इसके हजार तरीके हैं पुलिंग बहुत सिंपल है सुबह उठकर के एक सैसमे ओईल होता है तिल का तेल होता है उसको आपको अपने मूह में रखना है उठते ही बिना ब्रश किये बिना कुछ किये और पंदरा मिनिट के लिए कुला करते रहना है और उसके बाद में थूख देना ले जागर के फ्लश में उससे होगा क्या उससे आपकी कम से कम हजारों बिमारियों में आपको फाइदा होगा आपका पूरा का पूरा डैजेस्टिव ट्रैक्ट डीटॉक्स हो जाता है दूसरा सबसे बड़ा पॉइंट जिसका डिरेक केनेक्शन है अभी इस चीज़ से जिसकी में बात कर रहा हूँ बॉडी की अक्टिविटी बढ़ाने की आपको आलस मार जाएगा आलस गायब पंदरा मिनिट के अंदर प्रॉब्लम है क्या जड़ क्या है मेरा जो मकसद है सेशन को करने का वो यह नहीं है कि कोई theoretical बाते करके यहां से खतम कर दूँ प्राक्टिकल सोलूइशन जड़ क्या है कि जब सुबह उठते हैं तो awareness level इतना काम होता है हमारा क्योंकि आज़कर जया तर लोग रात को late सोते late सोए, ठक करके सोए उसके बाद में सुबह late उठ रहे है तो awareness level गिरा हुआ है न उस टाइम पे किसी तरीके से अगर आप जल्दी उठना चाहते हो तो अपनी awareness को बढ़ाना है वो कैसे बढ़ेगी? oil pulley is a way out अब वो करो एकदम active हो जाओगी आपका आलस गाया आपों के अंदर जो नीन नीन सी आ रहे होती है सुबह उठने के बाद में बड़ी पूरी डीली होती है क्यों होती है? क्योंकि toxins भरे होते हैं पूरी body के अंदर वो toxins गाया पूरी की पूरी body clean होई energy level एकदम हाई हो जाएगा आपका awareness level भड़ेगा वो भरते ही, अब उसको यूस करना है क्या करना है? इमीजेटली स्ट्रेचिंग करनी है यह मैं करता हूँ उथते ही, सबसे पहले सुबह बेशिक स्ट्रेचिंग करी यह किया, यह किया, यह किया, हल्की फुल्की ज्यादा नहीं उससे body और active में आई, awareness level और body के लिए, उसके बाद में मैंने किया होगा, अपने घर में थोड़ा सा push-ups को अगरे कर लिए, एक rod लगवाई हुए जिसके उपर थोड़े से chin-ups को अगरे कर लिए, और यह सब कर लिए, उसके बाद में yoga कर लेता हूँ 20 minute के लिए, ज्यादा नह यह नहीं कि एक घंटे के लिए करना है, दो घंटे के लिए करना है, कभी पाफ चला गया, jogging करने के लिए, in other words, किसी भी तरीके से अपनी body को active करता हूँ सुबह सुबह, क्यों अगर आपने सुबह अपनी body को active नहीं किया, तो नहीं करका हूँ यह जाड़ है, जिस body को मैं action में लाने की बात कर रहा हूँ, वो action में क्यों नहीं आ रही, क्योंकि जब हम सुबह उठे, तभी इतना आलस भरा हुए है, कि वो आलस हमको जगार लेता है, और धीरे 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 दिन के end तक पहुँचते पहुचते हम जा करके पढ़ जाते है, और कुछ समझ नहीं आ र प्रैक्टिस कर सकते हैं, अगर करना चाहे तो, और यह चीज साइन्टिफिकली प्रूब हो गई है, बजाए यह कि आप एक घंडा नॉन स्टॉप एक्सराइस करो, अगर पांच-पांच मिनिट की दिन में दस बार करो, that is much more effective, बोडी लिथार्जिक मोड में जा रही है, action दे तो, so, यह हो गया पहला लेवल, मतलब कि बॉडी के लेवल पर, अब आ जाते हैं दूसरे लेवल पर, वो है माइंड का लेवल, यह बहुत इंटरस्टिंग, कि माइंड के लेवल पर अवेर्नेस को कैसे बढ़ाना है, क्योंकि जो माइंड है हमारा, वो बॉडी को कंट करना है, बहुत सिंपल है, माइंड का क्या नेचर है, एक टाइम पर, दस जगे भागना, दस जगे भागना, अब जो मैने आपको एक्जांपल दिया था, कि दो बच्चे हैं, एक ही क्लास में है, और एक दो घंटे पढ़ता है, एक शे घंटे पढ़ता है, दोनों में क्या आठ गंटे परता है, यह छे घंटे परता है, वो पढ़ने का टाम को और बहुत कुछ करता है, तो सिंपल, अपर उसको कैसे डील करेंगी बच्चे, इस वरी गूट क्वेश्चिन, देखो, मुल्टी टास्किंग का मतलब तो यह है, कि हम एक टाइम पर बहुत सारे काम कर स करें, और एक्जामपल, अगर मैं ऑफिस में, मैं चारो कामों को एक साथ करने की कोशिश करूगा, कुछ लोग करते हैं कोशिश, ऐसा काम करने की, वो पागल हो जाते हैं, वो बॉकला जाते हैं, यार मेर से नहीं हो रहा, काम बहुत सारा है, मेर से नहीं होगा, क्यों नही यह एक साथ में दुना हाथों से लिखना है, यह नहीं है multitasking, multitasking है कि आपके पास में 10 काम आये, एक को किया, हटाया, दूसरे को किया, हटाया, तीसरे को किया, हटाया, जब तीसरे को कर रहे हैं तो पहले और दूसरे के बारे में नहीं सोच रहे हैं, चौथे, पांचवे, लगा सको और अपने ध्यान को हटा भी सको which is more important देन लगाना और example किसी ने business में अपना ध्यान तो लगा लिया पैसा भी कमा लिया लेकिन अब वो रात के time अपनी family के साथ में बैठा हुआ है और उसके दिमाग में business भूग रहा है सोने की कोशिश कर रहा है नीन नहीं आरी business चल रहा है मनला आपका ध्यान वाद लग तो गया लेकिन वहां से हट नहीं पा रहा है कट नहीं पा रहा क्योंकि किसी ने सिखाया है नहीं कभी किसी ने बात ही नहीं करी कि ध्यान को हटाना कैसे है concentration तक तो फिर भी बहुत लोग बात करते हैं कि concentration को कैसे बढ़ाना है मगर ध्यान जब एक बात peak पे पहुँच जाए तो उसको हटाना कैसे है that is very very important तो मैं क्या करता हूँ किस तरीके से अपने ध्यान को लगाता हूँ बहुत simple है mind और body को जो connect करता है वो है हमारी breath हमारी जो सांसे उसने mind और body को आपस में जोड़ा हुआ है जहां आपकी सांसे बंद हुई mind और body अलग अलग body फिर सिर्फ एक body है उसमें कोई mind नहीं है तो इन सांसों को आप as a tool यूज़ कर सकते हो आपको शुरू में tools की जरुद पड़ेगी आप समझें आप mind को control करने की कुशिश कर रहे हो जो सबसे ज़्यादा powerful है उससे ज़्यादा powerful इस दुनिया में कुछ नहीं है तो उसको control करने के लिए आपको किसी tool की जरुद पड़ेगी आप अगर चाहोगे कि ऐसे ही control हो जाएगा तो ऐसे नहीं होने वाला मैं आपको एक example बताता हूँ simple सा आप में से किसी ने मेरा वो देखा है illusion to reality वाला session देखा है उसमें मैंने बात करी थी 32 बार चबाने की लोग इसी बात को पकड़के बैठ गए इसका मतला 32 बार चबाओ वो कोशिश कर रहे है एक दिन किया दो दिन किया फिर भूल गए ऐसे होता है ऐसे होता है वो असली जड़ को समझे ही नहीं जो मैंने कहा था ये secret था उस वीडियो का मतलब ये मेरे पास में टूल था अपने mind को control करने का जो बहुत पावफुल जानवर है mind क्या है एक बंदर के जैसा है कभी इदर भागा, उदर भागा, उदर भागा कभी note करके देखना हमारा mind एक मिनिट के अंदर-अंदर कितनी जगे भाग जाता है और कई पर ऐसे जगे भागता है जिसका एक thought से दूसरे thought का कोई मतलब ही नहीं होता कोई connection नहीं होता अभी हम business के बारे में सोचने हैं एकदम से family के बारे में सोचने लग जाएंगे एकदम से बच्चों की चिंता हो जाएगी एकदम से हम पढ़ाई के बारे में सोचने हैं एकदम से हम 20 साल आगे चले जाएंगे फिर हम 20 साल पीशे चले जाएंगे कहीं का कहीं भाग रहे हैं कहीं का कहीं बटक रहे हैं तो इस बंदर को control करना है विच वेरी पावफुल तो उसको control करने के लिए हमको एक टूल चाहिए जिससे mind को हम लगाम दे सके आज मैं टूल्स की बात है करने वाला कि वो टूल्स क्या है that is more important than knowledge itself knowledge तो आप एक मिनेट में गूगल पे जाओ gain कर लो कैसे पतले होना है ऐसे आपको 1000 फंडे मिल जाएंगे तो उस knowledge को apply कैसे करना है mind की आपते कुछ और है mind आपसे कुछ और करवाना चाहता है वो आपसे 32 बार नहीं चवाना चाहता आप 32 बार चवाना चाहते हो तो mind को अपने बश्च में करना है कैसे करोगे tool ध्यान लगाने के लिए एक tool चाहिए most important वो tool क्या है एक सबसे important में आपको बताया आपकी breath कोई भी काम करने से पहले एक लंबी सांस लेगा for example आप सीडिया चड़ने वाले हो लंबी से सांस लो और अपने ध्यान को हर जगे से हटा करके सीडियों पर ले आओ उस moment में सीडिया चड़ना important जै और कुछ तो important नहीं है ना तो हम अपने ध्यान को कहा ले आए सीडिया चड़ना कितनी छोटी सी चीज लग रहे है और यह करना क्या मुश्किल है मुश्किल नहीं है बहुत असान है अगर हम करना चाहें तो अगर हम करना चाहें तो बहुत ही सिंपल है टूल आपको उस ताइम पर क्या मिला आपकी प्रेथ उसके अलावा जितने ज्यादा टूल्स होगे उतना आपके लिए बेटर है तो उतना ही वो ध्यान बार बार जैसी भठकेगा वो वापिस वहाँ पर ले आएंगे वो टूल्स आपको याद दिलाएंगे वो याद दिलाने का काम कर रहे है ऐसे क्या टूल्स हो सकते हैं बैंड पहन सकते हो आप अपने हाथ में सिंपल सा बैंड आप कहीं से भी खरीच सकते हो और इसको ले करके अपने हाथ में पहन लो यह बैंड गया है एक रिमाइंडर है to come back जब भी आप इसको देखो तो एक रिमाइंडर है be aware as simple as that यह क्या है यह रिमाइंडर है कि ध्यान को भाई खाने पे लिया ध्यान तेरे टीवी में जा रहा है खाने पे लिया और नहीं भी चाहेंगे तो लगाना पढ़ेगा ध्यान यहाँ पर इस टूल की वज़े से तो इस टूल में क्या है अगर यहाँ पर ध्यान नहीं लगाए तो खाना कहा होगा नीचे चला जाएगा तो ध्यान लगाना पढ़ जाएगा जब तक हमारे पास टूल्स नहीं होंगे हम करना चाहेंगे लेकिन फिर भी करना ही पाएंगे और क्या-क्या टूल्स हो सकते हैं इस तरह ऐसे लोग टैटू बनवाते हैं तो एक सिंपल सा आइडिया है आप टैटू बनवा सकते अपने हाथ में यह किसी इसका टैटू है? लाइट का टैटू है इस तरह की प्रिंट आउट है इसको मैं अपनोट कर दूँगा अपनी वेब साइट पे फ्री डाउनलोड सेक्शन में जहां पर वाल पेपर में जाके कोई भी इसको डाउनलोड कर सकता है और प्रिंट आउट निगाल सकता है ऐसे प्रिंट आउट ले ले करके हम घर में चार जगे लगा सकते है उससे क्या होगा? बार बार आपका आप यह मान करके चलो कि माइंड तो भटके गा ही इन बातों को सुनने से कुछ नहीं होना अला सब बाकवास है वीडियो वीडियो यह वो यह सारी चीज़े बाकवास है जो अब देख रहे हो जब तक इन चीज़ों का प्रैक्टिस में नहीं लेकर क्या होगा जैसी आप प्रैक्टिस में लाने की कोशिश करोगा बंदर भागेगा माइंड आपका इधर भागेगा उदर भागेगा कहेगा अरे बेकार है छोड़ो इस सब क्या करना है बकवास है कुछ नहीं होने वाला इस सबसे क्या हुआ कुछ नहीं बदलेगा यह होगा जो जैसे चल रहा था वैसी चलता रहेगा कुछ नहीं बदलने वाला awareness level नहीं बढ़ेगी अगर हमने कुछ नहीं किया तो और मैं वो ही बता रहूँ कि करना कैसे है उसके तरीके क्या है इस print out को हम जगे जगे लगा सकते हैं इस print out में क्या लिखा है awareness is light as simple as that जागना मतलब light और ignorance is darkness सोना मतलब darkness अंधेरा बस ये बार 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 दिखेगा तो ये बाते याद आती रहेंगे क्योंकि वीडियो तो आपने एक बार देखी दो बार देखी फिर भूल गए अफते बाद लेकिन ये लगा रहेगा तीम मेने बाद भी तो क्या होगा बार बार याद दिलाने का काम करें अब देखो मुबाइल है हमारे ध्यान को बठकाने की सबसे बड़ी जड़ क्या है मुबाइल, इंटरनेट कम्प्यूटर ये टूल है, ये गलत फहिमी है कि इसकी वएसे हमारा ध्यान बठकता है इस टूल को हम कैसे यूज करते हैं उसका सारा खेल है आग से हम जला भी सकते हैं और एनर्जी भी प्रेड्यूस कर सकते हैं मुबाइल में आप हर एक घंटे में रिमाइंडर लगाओ बी अवेर अवेरनेस इस लाइट हर एक घंटे में क्या होगा टूल बन गया वही मुबाइले जो आपको तंग कर रहा था आपको डापनेस की तरफ ले करके जा रहा था वही आपको लाइट की तरफ ले जाए दिमाग लगाओ कौन-कौन से टूल को आप किस-किस तरीके से यूज कर सकते हैं कहां पर आप ऐसा क्या करना चाहते हो जिसमें आप किसी टूल को यूज कर सकते हैं अपने ध्यान को उस काम में लगाने के लिए और जितने भी लोग successful हैं किसी भी field में आप ध्यान से देखोगे वो किसी ना किसी टूल को यूज कर रहे हैं इन चीजों का थोड़ा थोड़ा आपको ध्यान रखना है जितना आप ध्यान रखते चले जाओगे उतनी आपकी awareness बढ़ती चली जाएगे सोचने के टाइम पर सोचना है खाने के टाइम पर खाना है चलने के टाइम पर चलना है भागने के टाइम पर भागना है मीटिंग के टाइम पर मीटिंग है जब अपने बच्चों के साथ में खेल रहे हैं तो सिर्फ बच्चों के साथ में खेल रहे हैं जब अपनी वाइफ के साथ में लड़ रहे हैं तो सिर्फ वाइफ के साथ में लड़ रहे हैं इसकी एक्जाम होते हैं, जैसे उनके इंटर्व्य कोश्टन जब आते हैं, शायद अवेरनेस वहां पर भी बहुत जाता है उनको चाहिए होते हैं, जब वो पूसते हैं, आपकी शर्ट में कितने बटन हैं, आपके पीछे वाली दिवार का रंग क्या है, जो सीडियां चड़ में, इधर, उदर, बिसनस में, वो ये नी समझ पाते कि कोई भी लड़ाई होती है न जंदी की, वो लड़ाई तो दो मिनिट की होती है, और एक्जामपल, ओलम्पिक्स है, तो कॉम्पिटिशन तो दो मिनिट का है, दो मिनिट की रेस है, लेकिन उसकी तैयारी कितने सालों से होती है, दस साथ से होती है, कुछ लोग सोचेंगे, यार ध्यान लगा करके सीने चड़ने से क्या हो जाएगा, अरे आपकी अवेर्नेस का लेवल बढ़ेगा, इस से क्या होगा, जब आप जो आपका इंटरव्यू देने के लिए जाएंगे, अगर इन चीज़ों का प्र लिमिट नहीं क crave जासकते हो कहां टक भड़ा सकते हो कोई लिमिट कुछ नहीं कर दिके वह नहीं पहुचना था चोड़ दोंतर, अभान इन ज्यां है क्या क्यों दो कि हैंए चैन आपका इस भील नेल से अचार यहां बोडी पे है अपने माइंड पें अपने थॉट्स पर है और फिर आप उթचा करिए रोन पो करना ओ पकुंच को पखड़ोगे चुस करना होगा चूस करोगे छोड़ना होगा ठोड़ो हिमें किरा वोही करोगे जो आपके लिए और तो पिले अच्छा होगा आप चाहा करके भी कुछ बुरा नहीं करता होगा इसका फाइदा सिर्फ आपको नहीं होगा सब को पूरी की पूरी दुनिया को इसलिए मैं इसेशन करता हूँ कि यह सिर्फ आप तक नहीं रहेगा यह फैल जाएगा अवेर्नेस फैलती है एक मेरी बढ़ी तो अकेले मेरी नहीं बढ़ी मेरे थ्रू और भी लोगों की बढ़ रही है और जब उनकी बढ़ेगी तो सिर्फ उनकी नहीं बढ़ेगी उनके थ्रू और भी लोगों की बढ़ेगी उनके आस पास में लोगों की बढ़ेगी और बढ़ते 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 बढ और कोई दूसरा रास्ता है ही नहीं क्योंकि अगर Soul के लेवल पर काम करना है बाकि जितना भी काम है Mind का, Body का वो सब भाहर हो रहा है Concentration भाहर हो रहा है किसी नहीं बार प्रम करना है लेकिन जो Soul के लेवल पर काम है उसके लिए अंदर जाना पढ़े आँखें बंद करनी पड़ेगी, meditation करनी पड़ेगी. और कितना असान है meditation करनी? लोग सुचने हैं, बहुत मुश्किल है. एक वीडियो है, spiritual reality power of meditation. आप लोगों ने देखी हुई है? सब ने देखी हुई है. उसको देख करके simple उसको practice करना चुरू करना है. करना क्या है? दिन में 10 मिनिट भी करें, 15 मिनिट भी करें, तो बहुत है. वहाँ से जो powers भड़ेंगी, वो beyond है. और अगर मेरा बस चले, तो सबसे पहले मैं meditation को compulsory कर दूँँगा इंडिया के जितने भी schools हैं और colleges हैं बहाँ. सिर्फ 15 मिनिट का एक ऐसा पीरिड होना चाहिए daily, हर स्कूल में और हर college में, जहां पर इस awareness के बारे में कुछ बात की जाए. बजाए उनको रट्ट तोता बनाने के, उनको एक ऐसा इंसान बनाया जाए, बजाए उनको रोज एक मचली खिलाने के लिए, उनको मचली पकड़ना सिखाए जाए, ताकि जिन्दी की भर के लिए उनका पेट बढ़ जाए. बजाए knowledge की एक-एक मचली रोज देने के, उनको ये समझाए जाए कि मचली पकड़ते कैसे हैं, कि इस knowledge की मचली को पकड़ा कैसे जाता है, वो ध्यान की पावर से. और मेरी आप सबसे request है, आप लोग जो हैं आपर बैठे हुए हैं, जो भी वीडियो पर मेरे को देख रहे हैं, अपने end पर मेरे से जितना हो सकेगा मैं करूँ आप, और आप लोगों से मैं बस इतनी सी request कर सकता हूँ, अगर हो सके, तो अगर आप में से कोई teacher है, parents है, या students है, इन तीनों में से किसी भी एक category में है, उनको एक letter लिखना है अपने principal को, जिस letter के अंदर आपको ये लिखना है, कि जो meditation है, उसके बारे में आप कहीं से भी कोई भी article उठा सकते हो, अब तो scientific, इतनी studies हो गई है meditation के उपर, जिसकी कोई हदी नहीं है, महला हजारो studies है, कि 20 minute की meditation है, वो 2 घंटे की नींद के बरावर है, सोच करके देखो, अगर 2 sessions के बीच में, एक school में, या college में, 20 minute का meditation का session आ जाए, तो उनकी सोचने समझने की शक्ती, सीखने की शक्ती कितनी बढ़ जाएगी, बच्चों की life बतल जाएगी, और आपको क्या करना है, letter में लिख करके, we request you to please start a meditation session in your school, it's going to be great for the students, एक school में हजारों बच्चे हैं, कितने teachers हैं, कितने parents हैं, मैं गया तो होगा, दस letter भी पहुच गए ने एक principle की हाथ में, वो सोचने पर मजबूर हो जाएगा, और उनको बोलो कि अगर आप सब बच्चों के लिए नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, six standards से उपर वालों के लिए कर दो, six के लिए नहीं कर सकते, कोई बात नहीं, तो अगर आधे स्कूल्स भी जितने स्कूल्स हैं इंडिया में, उसके आधे स्कूल्स भी अगर इसको शुरू कर देते हैं, आने वाले दस साल के अंदर-अंदर हिंदुस्तान का नक्षा बदल जाएगा, मैं लिख कर के दे सकता हूँ कुरेगा अगर्स में, थोड़ी सी विजिन को लॉंग टम रखना पड़ेगा, इंपररी सॉलुशन की बजएए पर्मनेंट चीजों के बारे में सोचना पड़ेगा, एस पेरेंट्स, एस टीचर्स हम क्या कर रहे हैं, हम बोल रहे हैं पढ़ाई में ध्यान लगाओ, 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 कि ध्यान को लगाना किसी ने सिखाए नहीं, तो ध्यान लगेगा कैसे, उपर से हम कंपारिजन कर रहे हैं, उन लोगों के साथ जिनका ध्यान लग रहा है, क्या मतलब है, हो सकता है उनका पढ़ाई में लग रहा है, इसका म्यूजिक में लग रहा है, एक music वाले को और पढ़ाई वाले को जबकि दोनों की अपनी limitations है जिसका पढ़ाई में लगा रहा है उसने पढ़ाई में तो लगा लिया music में नहीं लगा पाया उसने music में लगा लिया पढ़ाई में लगा पाया अरे हमको करना है कि ध्यान का level भड़े awareness का level बढ़े कि वो बच्चा जब चाहे अपने पढ़ाई में ध्यान लगा सके sports में ध्यान लगा सके music में ध्यान लगा सके किसी भी activity में ध्यान लगा सके और जब वो उस activity को कर रहा है उस समय वो बागी सारी activities से ध्यान हटा सके यह solution है, यह permanent solution अगर ऐसे बच्चे आगे आएंगे तो वो socially responsible citizens होंगे वो कुछ अच्छा ही करेंगे अपने अपनी field में, बुरा चाहेंगे भी तो नहीं कर सकते क्योंकि वो जागे होए होंगे सोय होए नहीं होंगे, तो हमको उनको जगाना है और सिर्फ यह नहीं कि बच्चों को जणाना है पहले parents को जागना है पहले parents यह नहीं उठा करेंगे बच्चे आपर डाल दें बेटा तू जाग, चले वीडियो को देख और जागना शुरू करें अरे तुम्हें भी जागना है सबको जागना है पच्चों को जागना है, parents को जागना है, teacher को जागना है principal को जागना है, सबको जागना है जितने ज़्यादा लोग जागते चले जाएंगे वो society उतनी ही अच्छी होती चले जाएगी उतनी ही रहने लाइक होगी